Welcome to Competology Academy. तो लास्ट वीडियो में हमने जब डिस्कशन की थी UPSC की प्रिपरेशन के बारे में, तो हमने देखा था कि ऑप्शनल सेलेक्ट करने समय जनरली लोग क्या मिस्टेक्स करते हैं। तो आगे इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे कि हमें क्या-क्या जो इम्पोर्टेंस है जो कि ध्यान में रखना है syllabus के बारे में, और क्या इम्पोर्टेंस ध्यान रखना है Previous year questions के बारे में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जब भी हम नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालें तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और अगर आप UPSC की प्रिपरेशन अभी शुरू करने जा रहे हैं तो हमारा ये जो पूरा प्लेलिस्ट है इसको पूरा ध्यान से देखें। इसमें आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशंस मिलेंगे ऐसे जो कि आपके बहुत काम आएंगे। और जो कॉमन मिस्टेक्स हैं जब लोग UPSC की प्रिपरेशन शुरू करते हैं, when they start doing the preparation for UPSC, they commit the same kind of mistakes most of the people. तो उस चीज़ को आपको दोहराना नहीं है, उससे आपका टाइम वेस्ट होता है और उसमें जो है सो आप कॉमन मिस्टेक्स करते रहेंगे। तो हर एक मिस्टेक को खुद करके और उसके बाद उससे सीखने की फुर्सत जीवन में सबको नहीं। अगर आप मिस्टेक्स ही करते रह जाएंगे तो बहुत कुछ आप कर नहीं पाएंगे, बहुत कुछ आप सीख नहीं पाएंगे। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि आपको कॉमन मिस्टेक्स नहीं करने हैं। तो यहाँ पर आज जो है सो हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि syllabus का क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो आप लोगों को सबको पता है कि कोई भी एग्ज़ाम जो होता है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, चाहे JPSC हो, BPSC हो, UPSC हो, UPPSC हो, एनी एग्ज़ाम, रेलवे जो भी हो, तो वहाँ पे syllabus, जब भी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आता है तो साथ में syllabus प्रोवाइडेड रहता है, syllabus प्रोवाइडेड रहता है। और बहुत सारे लोग जब प्रिपरेशन शुरू करते हैं, कॉमनली देखिएगा आप लोग, जब लोग सिविल सर्विसेज की या जनरल कंपटीशन की जब प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो सबसे पहले वो चले जाएंगे कोई टीचर के पास किसी कोचिंग में, और वहाँ से वो लोग सीधा कोचिंग करेंगे। वो खुद syllabus पे बहुत कम ध्यान देते हैं जनरली। उसके कारण क्या होता है कि एग्जैक्टली syllabus का क्या डिमांड है, syllabus में क्या-क्या दिया हुआ है, क्या-क्या पढ़ना है, इस चीज़ की जानकारी उन लोगों को क्लियर कट नहीं रहती है। उसके कारण क्या होता है कि उनके घोड़े तो दौड़ रहे हैं लेकिन डायरेक्शन लेस, इधर उधर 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 कहीं भी दौड़ रहे हैं, उसका कोई डायरेक्शन नहीं है कि उनको जाना किधर है और किधर पहुंचना है। न गंतव्य का पता है, न रास्ते का पता है, न एम क्लियर है, न गोल क्लियर है, न पाथ क्लियर है। तो इस चीज़ के कारण बहुत सारा समय वेस्ट होता है, बहुत सारी फालतू की चीज़ें पढ़ लेते हैं जो कि कोई ज़रूरत नहीं है पढ़ने की। और जिस चीज़ का वेटेज कम है syllabus में, आप एक चीज़ देखिएगा कि ये भी दिया रहता है कि किसका पार्ट कितना है, ठीक है। तो उस चीज़ में भी आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जिस चीज़ का वेटेज उस एग्जाम में ज़्यादा है सबसे पहले उस पर फोकस करना है, ना कि जो अच्छा लग रहा है या जो इजीली मिल गया, समझ में आ रहा है वही पढ़ते जा रहे हैं। उससे क्या होगा, आप ही को नुकसान होगा कि आप जब एग्जाम में देखिए हंड्रेड मार्क्स का कोई पेपर है, चाहे UPSC का ही ले लीजिए, ठीक है, तो UPSC में एक चीज़ तो है कि वेटेज का कुछ वैसा सीन है नहीं। सबसे बड़ी दिक्कत UPSC में क्या है कि वो कोई एग्जैक्टली नहीं बताते हैं किस पार्ट से कितना क्वेश्चन आएगा और क्या आएगा, वो कहीं से भी कुछ भी दे सकते हैं। उसमें क्या होगा कि जब मूड होगा किसी ईयर में तो आप देखिएगा कि पॉलिटी के क्वेश्चन भरे पड़े हैं, किसी एग्जाम में देखेंगे आप किसी ईयर में प्री में कि Geography के क्वेश्चन भरे पड़े हैं, कभी हिस्ट्री के। तो यहाँ पे कुछ जो मेन चीज़ें हैं, जैसे कि UPSC में अगर आप देखेंगे तो आपको history, geography, polity, economics, environment and ecology, तो ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिस पे कि आपको स्पेशली फोकस करना है। क्योंकि देखिए हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन है, पेपर है आपका, कट ऑफ अराउंड सौ प्लस माइनस पाँच इतना रहता है, यानी कि आपको टोटल अगर सेफ साइड भी रहना है तो साठ क्वेश्चंस के मार्क्स आपको चाहिए, ठीक है, साठ क्वेश्चंस के मार्क्स चाहिए। आपका दो नंबर का क्वेश्चन है, एक सौ बीस के आसपास आप पहुंच सकते हैं। तो आप जो है सो एवरेज जो स्टूडेंट परफॉर्म कर रहे हैं उनसे ऊपर ही रहिएगा, नीचे कभी नहीं पहुंचिएगा। तो यहाँ पर इन सारे टॉपिक्स को along with the relevant CURRENTAFFAIRS, history में तो चलिए कोई CURRENTAFFAIRS नहीं होता, लेकिन Geography से रिलेटेड, पॉलिटी से, इकोनॉमी से, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी से, ये चीज़ें आप अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो साठ क्वेश्चन आपके लिए करना, बशर्ते इसमें आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी प्रॉपर होनी चाहिए, फैक्चुअल नॉलेज प्रॉपर होना चाहिए, और इसमें आपको इतना कमांड होना चाहिए कि इसके आप कम से कम नाइन्टी परसेंट क्वेश्चंस तो ईजिली सेलेक्ट सॉल्व कर लें। तो इस चीज़ से आपको फायदा ये होगा कि आपका पेपर कभी नहीं रुकेगा। और syllabus अगर आप UPSC का देखेंगे तो फोकस आपको इन्हीं सब चीज़ों पे मिलेगा, ठीक है। लेकिन लोग क्या करते हैं, पढ़ना चालू कर दिए, syllabus पे ध्यान दिए नहीं, और उसके कारण डायरेक्शनलेस दौड़े जा रहे हैं, किधर जाना है, कहाँ जाना है, कैसे पहुँचना है, कुछ नहीं पता, बस चलना है, चले जा रहे हैं। तो ये गलती करते हैं, ठीक है। इसका आप अगर एग्जाम्पल लीजिएगा कि देखिए इंडिया में एयरफोर्स है, ठीक है, अब एयरफोर्स को चाहिए फाइटर जेट्स। अगर उनको फाइटर जेट्स चाहिए तो वो उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो वो एफ सिक्सटीन लेते हैं कि एस यू थर्टी लेते हैं कि मिग लेते हैं कि रफाल लेते हैं, तो ये चीज़ जो है सो वो खुद डिसाइड करते हैं, ठीक है। सेम चीज़ होती है syllabus में। syllabus आप देखिएगा आपको रिक्वायरमेंट पता चलेगा, रिक्वायरमेंट पता चलेगा तब आप जो है सो बुक्स सेलेक्ट करना चालू करेंगे। और बुक्स भी ऐसा नहीं है कि जो रिकमेंड कर रहे हैं कोचिंग वाले या फ्रेंड्स और ये सब, उस पर भी नहीं जाना है, ठीक है। अब अगर आके यूएसए रेकमेंड कर दे इंडिया को कि ना आप एफ सिक्सटीन ले लो, आपके लिए फ़ायदेमंद है। इंडिया अपनी ज़रूरत एनालाइज किए नहीं, अपने स्ट्रेंथ और वीकनेसेस देखे नहीं, और सीधा उनके कहने पर एफ सिक्सटीन ले ले और पता चले नहीं उनके काम का चीज़ तो एस यू थर्टी था, तो कोई फ़ायदा होगा? कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपको बुक्स जो है, अब मान लीजिए आप पॉलिटी ही ले लीजिए, तो पॉलिटी में आपको डी डी बसु भी मिल जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपको एम लक्ष्मीकांत मिल जाएगा, ठीक है, उसके बाद फिर आपको सुभाष कश्यप मिल जाएगा, सुभाष कश्यप के बाद आपको और भी बहुत सारे बुक्स मिल जाएंगे। यहाँ पर बुक की कोई कमी नहीं है, इंडिया में बुक्स बहुत है, इंडिया में क्या कहीं भी बुक्स बहुत मिलते हैं किसी भी सब्जेक्ट पे, लेकिन यहाँ पे आपको देखना है कि किसकी लैंग्वेज आपको समझ में आ रही है। अगर आपको डी डी बसु की लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है और कोई कह दे कि ना भाई डी डी बसु तो बहुत अच्छी बुक है, उसमें डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छा है, आप उसको पढ़ लो, आप उसको घसीटे जा रहे हैं, समझ में कुछ आ नहीं रहा, तो वो आपके लिए तकलीफ देह है, वेस्ट ऑफ टाइम है, वेस्ट ऑफ एनर्जी है, वेस्ट ऑफ टैलेंट है, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है उससे आपको। तो वहाँ पर आप उससे कुछ नहीं अचीव कर पाएंगे, वो सिर्फ वेस्टेज है। वेल, तो यहाँ पर ये तो हो गई बुक सिलेक्शन की बात कि आपको बुक्स कैसे सेलेक्ट करना है। तो बुक्स सिलेक्शन की बात ये हुई, इसमें आप लोगों को बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है कि वो फलाना ढिमकाना ये पढ़ रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं, वो डी डी बसु पढ़ रहा है मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, वो पी एम बख्शी पढ़ रहा है मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, एम लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं तो कैसे क्या होगा। इन सब चीज़ों पे बिल्कुल नहीं जाना है, क्योंकि अगर जुडिशियरी में टॉप लेवल का कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है तो हर एक बुक में वही रहेगा, फैक्ट्स और फिगर्स नहीं चेंज होने वाले, बस चेंज होगा तो लैंग्वेज, और लैंग्वेज कौन सा आप बेटर समझ सकते हैं, कौन सा आपको अच्छा लग रहा है, किस बुक की लैंग्वेज आपको लूसिड लग रही है, फ्लुएंटली पढ़ पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, वही बुक आपके लिए अच्छी है। बाकी कोई कुछ भी कहे ध्यान नहीं देना है, कोई ज़रूरत ही नहीं है ध्यान देने की। सेकेंड थिंग यहाँ पर क्या है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो है सो Previous year के क्वेश्चंस पे ध्यान नहीं देते हैं। तो जो पेपर है प्रीवियस ईयर्स का, ठीक है, क्वेश्चन पेपर, तो क्वेश्चन पेपर पे स्पेसिफिकली आप लोग को फोकस करना है। अब यहाँ पर इस पे क्यों फोकस करना है, सबसे बड़ा सवाल। तो आप लोग सबने देखा कि syllabus आपको एक डायरेक्शन देगा कि किस पाथ पे चलना है, कैसे पढ़, क्या पढ़ना है, क्या चीज़ नहीं पढ़ना है, किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना है, ये चीज़ आपको syllabus बताएगा। लेकिन किस डायरेक्शन में चलना है जो इंसाइट है कि पेपर कैसा आता है, क्वेश्चन किस टाइप के फ्रेम होते हैं, एग्जाम्स का एक पैटर्न होता है, ठीक है, और वो चीज़ आपको पता चलेगा क्वेश्चन पेपर से। क्वेश्चन पेपर ही बताएगा कि फ्रेमर, क्वेश्चन फ्रेमर जो अभी चल रहा है ट्रेंड फ्रेम कर रहे हैं, क्या सोच कर कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्या क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, किस टॉपिक पे क्वेश्चन फोकस कर रहा है और उनका पूछने का स्टाइल क्या है। तो एक जो है सो मतलब एग्जाम का जो कोर विचारधारा है, जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो आपको जो है सो पकड़ में आएगी क्वेश्चन पेपर से। दूसरी चीज़ क्या है कि क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करने से आपको चीज़ों पे फोकस करने की आदत होगी। और इसमें भी क्या आपको ध्यान देना है कि क्वेश्चन पेपर कभी भी सॉल्व्ड मत लीजिएगा, नहीं तो वो आपका नैरेटिव नहीं रह जाएगा। आप क्वेश्चन पेपर अनसॉल्व लीजिए, बहुत सारे पब्लिकेशंस के अवेलेबल हैं, विद्यास पब्लिकेशन है, न्यू विशाल है और अरिहंत का आएगा, बहुत सारे हैं। तो किसी भी पब्लिकेशन का अनसॉल्व्ड, ठीक है, अनसॉल्व्ड जो है सो पेपर लीजिए और उसको खुद से सॉल्व कीजिए। उससे सबसे पहले क्वेश्चन का पैटर्न आपको समझ में आएगा कि क्या पूछा जाता है, किस चीज़ पे फोकस होता है, क्वेश्चन करने का स्टाइल क्या है, क्वेश्चन की डिमांड क्या है, पेपर की डिमांड क्या है, ये सारी चीज़ें जो है सो आपको क्वेश्चन पेपर बताएगी। दूसरी चीज़ क्या है कि आपका एक मेंटल एक्सरसाइज होगा। आप जब भी प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन पेपर Previous years के ही सही, तो आपका सबसे पहले तो मेंटल एक्सरसाइज होगा। और दूसरी बात होगी कि जब बाद में आप पेपर सॉल्व करने के बाद, ट्राई करने के बाद, एक बार आपने बुक्स पढ़े, दो बार पढ़े, उसके बाद आपने पेपर उठाया अनसॉल्व, उसमें आपने जब पेपर सॉल्व करना चालू किया तो वहाँ पे आपको सवाल आया, मान लीजिए कि कोई क्वेश्चन आ गया, चलिए कि क्वेश्चन है कि जो हमारा आर्टिकल 44 है, तो उस पर लिख दिया है क्वेश्चन पेपर में कि discuss the pros and cons if we implement the article 44, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आर्टिकल 44 का कंटेंट क्या है, उसमें रिटर्न क्या है, लिखा क्या गया है। तो आर्टिकल 44 रिलेट करता है यूनिवर्सल सिविल कोड से, यूसीसी। तो अगर आपको ये चीज पता है यूनिवर्सल सिविल कोड, तो फिर आप उसमें जाएंगे कि उसके एनालिसिस में, एनालिटिक्स में। तो यहाँ पर डिस्कस पूछा गया कि प्रोज एंड कॉन्स, क्या उसके बेनिफिट्स हो सकते हैं और क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, डिमेरिट्स हो सकते हैं। तो इस चीज पे जब आप जाएंगे तो आपका एक मेंटल एक्सरसाइज आएगा कि हमें जो है सो आर्टिकल सिर्फ 44 रट के नहीं मार देना है, छोड़ देना है कि ये यूनिवर्सल सिविल कोड की बात करता है। यहाँ पर ये कहा जाता है कि मतलब कॉन्स्टिट्यूशन मैंडेट देता है directive principle of state policy में कि government of India should strive to implement the uniform civil code throughout the country. तो यहाँ पर अगर ये चीज पूछा जाता है उसके प्रोज एंड कॉन्स, कंटेंट में तो प्रोज एंड कॉन्स दिया हुआ नहीं है, आप कोई भी बुक पढ़ोगे वहां पर आपको ज्यादा इसके बारे में डिटेल प्रोज एंड कॉन्स का नहीं मिलेगा।
उसके लिए फिर आपको खुद दिमाग लगाना है। उसके बाद आपकी एक्सरसाइज चालू होगी। आप डिफरेंट आर्टिकल्स न्यूज़पेपर्स के, लर्नेड पीपल्स के जर्नल्स और ये सब चीज़ों को सर्च मारना चालू करोगे, तब जाके आपको पता चलेगा कि इसके प्रोज एंड कॉन्स हैं क्या। तो ये चीज़ जो है कि हाँ भाई यूनिवर्सल सिविल कोड इम्प्लीमेंट करना सबसे दिक्कत की बात है, क्योंकि डाइवर्सिटी है इंडिया में, डिफरेंट रिलीजन्स है, ट्राइबल ग्रुप्स हैं, ज्योग्राफिकल डिफरेंशिएशन, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके कारण कि इम्प्लीमेंट करना दिक्कत है। लेकिन अगर इम्प्लीमेंट करते हैं, जैसे कि गोवा में है, गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड है, तो वहाँ पे जो अगर इम्प्लीमेंटेशन उसका किया गया है तो वहाँ पर क्या फ़ायदे, केस स्टडी निकल के आएगी। तो इन सब चीज़ों पे जब आप ध्यान देंगे तो आपका एक मेंटल एक्सरसाइज शुरू होगा और तब आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन डिमांड क्या करता है, पेपर में कैसे पूछा जाता है सवाल, क्या हमको पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो इन सब चीज़ों को समझने के लिए आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हर हालत में आपके पास होना चाहिए। आपने एक चैप्टर खत्म किया, पढ़ा पहला चैप्टर, उससे रिलेटेड इसमें भी आप क्वेश्चन पेपर जो अनसॉल्व लेंगे तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि बहुत सारे ऐसे पब्लिकेशंस हैं जो कि चैप्टर वाइज क्वेश्चन पेपर देते हैं अनसॉल्व का, तो उसमें हर एक चैप्टर का कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स पे अगर है क्वेश्चंस तो एक चैप्टर बना दिया उन्होंने क्वेश्चन का फंडामेंटल राइट्स, ठीक है। लेजिस्लेचर पे है तो स्टेट लेजिस्लेचर पे एक बना दिया है। तो इस तरह से जो आपको क्वेश्चन पेपर्स डिसाइफर्ड मिलेंगे, अलग अलग करके मिलेंगे चैप्टर वाइज, वो पेपर लीजिए। एम लक्ष्मीकांत का ऑब्जेक्टिव का पेपर आता है, उसमें जो है सो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो आए हैं सो हैं सो तो मिलेंगे ही आपको। उसके अलावा अलग से प्रैक्टिस पेपर जो है सो आपको उसमें उन्होंने क्वेश्चन पेपर चैप्टर वाइज बना के दिया, उसको सॉल्व कीजिए, तो उनका भी पैटर्न बड़ा अच्छा। तो वहाँ से आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि आपको एक इंसाइट मिलेगा, एग्जामिनर का दिमाग को समझने का, उसके डिमांड को समझने का एक आपको आइडिया मिलेगा कि यहाँ पर किस तरह से तैयारी करनी है, किस चीज़ पे हमें फोकस करना है। और उससे क्या होगा कि आप फालतू की चीज़ों पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आपका दिमाग उधर जो है सो वेस्ट नहीं करेगा समय को। तो इन सब चीज़ों पे आपका टाइम बचेगा, आपकी प्रिपरेशन बढ़िया रहेगी। और एक तो है कि आप जब वो सब चीज़ें समझ रहे हैं समझ रहे हैं, साथ में आपका प्रैक्टिस होते जा रहा है, आपको पेपर सॉल्व करने की आदत होती जा रही है, प्रैक्टिस होता जा रहा है। तो ये आप लोग एक रूटीन बना लीजिए कि हमें जो है सो डेली एक या दो घंटे कम से कम वन टू टू आवर जो है सो पेपर सॉल्व करने में हमको टाइम देना ही देना है। और वो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पढ़ रहे हैं कुछ, सॉल्व कर रहे हैं कुछ, वो ऐसा कोई ज़रूरत नहीं। आप जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसी को पढ़िए और उसी के पेपर सॉल्व कीजिए, उसी के क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और फिर उसको एनालाइज कीजिए कि आपने क्या सोचा था, कैसे सोचा था, क्यों गलती हुई। तो इन सब चीज़ों से आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि हमारा मिस्टेक कहाँ पे हो रहा है और हमें किस चीज़ पे ध्यान देना है और क्या हमें इम्प्रूव करना है।
तो क्वेश्चन पेपर और syllabus हर एक प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट के पास जो मतलब की है एक मतलब प्रॉपर हथियार है। जैसे कि आपको अभी मैंने एग्जांपल दिया था इंडियन एयर फोर्स का ही, तो अगर एयर फोर्स है, इंडियन ही नहीं कोई भी कंट्री का, ठीक है, एयर फोर्स अगर है और उसके पास एयरक्राफ्ट ही नहीं है तो वो किस बात का एयरफोर्स, ठीक है। सेम थिंग यहाँ पे होता है। अगर आप एग्जामिनेशन की, किसी भी एग्जामिनेशन की, मान लीजिए UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके दो मेन हथियार हैं। पहला जो है सो syllabus, ठीक है, और दूसरी चीज आपके पास होना चाहिए question paper, question paper of previous years. तो ये दो जो हैं सो आपके मेन हथियार हैं, जो कि आपको हर एक चीज का इंसाइट देंगे, आपको आपका डायरेक्शन तय करेंगे, आपकी स्ट्रेटेजी तय करेंगे। जैसे वार में जाने से पहले कोई भी मतलब कि जो रेजिमेंट होती है, बटालियन होती है, एयरफोर्स होती है या कोई भी कंट्री होती है, एक स्ट्रेटेजी तैयार करती है कि हमें किस तरह से आगे मूव करना है, हमें किस तरह से हमला करना है। तो यहाँ पे भी आप युद्ध ही लड़ रहे हैं UPSC के साथ। और युद्ध इन द सेंस 10 लाख लोग अगर एग्जाम में अपीयर करते हैं तो सेलेक्ट होते हैं 1000 लोग। तो अब कितना बड़ा युद्ध है आपके लिए ये खुद समझ लीजिए। तो इस युद्ध में, इस बैटल फील्ड में उतरने से पहले आपके पास प्रॉपर हथियार होने चाहिए। और आपके दो मेन हथियार, आपका नॉलेज, आपके बुक्स, वो सब तो है ही, वो ऑक्सिलरी है, ठीक है। लेकिन जो syllabus हो गया और क्वेश्चन पेपर, ये दोनों आपके मेन हथियार हैं, क्योंकि इसी के इस्तेमाल से, इसी के हेल्प से आपके बुक्स का इस्तेमाल सार्थक हो पाएगा। The books will become meaningful only when you use it, utilize it along with the syllabus as well as the question paper. उसके बिना बुक्स तो आपको कोई भी कुछ भी सेलेक्ट कर देगा, आपको जो चीज़ की जरूरत नहीं उसकी भी किताबें पढ़वा देंगे लोग। यहाँ पे ऐसे ऐसे आपको सिचुएशन दिखेंगे जहाँ पर आपको कोई पता चलेगा कि सजेस्ट कर रहा है उमा कपिला पढ़ लो, उमा कपिला की पूरी बुक आप कवर टू कवर पढ़ लीजिए, UPSC के एग्जाम के काम के लायक उसमें से कुछ नहीं निकल के आएगा, क्योंकि वो आपके लिए है ही नहीं। वो किताबें दूसरे चीज़ों के लिए, वो आपको जो लोग बीए इकोनॉमिक्स कर रहे हैं, एमए इकोनॉमिक्स कर रहे हैं, उन लोगों के लिए है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए वो किताबें नहीं है। बहुत सारी ऐसी किताबें मार्केट में जो है, बहुत सारे कोचिंग वाले रिकमेंड कर देंगे, जो कि आपके ज़रूरत की बिल्कुल नहीं है।
पढ़वा देंगे। और क्यों पढ़वा देंगे? क्योंकि उनको दिखाना है कि हम कुछ बता रहे हैं आपको, आपके फायदे की बात कर रहे हैं, आपसे पैसा लिए हैं तो आपको दिखाएंगे ही। उनको भी अपना स्ट्रेचर दिखाना है, अपना बड़प्पन दिखाना है कि हमको इतना नॉलेज है, हम इस किताब के बारे में जानते हैं। उसकी जो ज़्यादा किताबें बताता है वो ज़्यादा जानकार नहीं है, एक मिथ है ये। जो आपको सटीक चीज़ें बताए कि हाँ भाई इसको पढ़ो, और ज़्यादा किताबें पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। It is better to read one book ten times rather than reading ten books one time, क्योंकि लैंग्वेज जो है सो बुक्स की अलग अलग होती है। और उसके बाद क्या होगा कि आप पढ़ तो सेम कंटेंट रहे हो, आप पढ़ इकोनॉमिक्स ही रहे हो, लेकिन दस बुक हैं, लैंग्वेज अलग है, आपको लगेगा आप कुछ नया चीज़ पढ़ रहे हो। तो दिमाग जो है आपका पहले जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़े उसको ओवरराइट करेगा, उसको रिकॉल नहीं कर पाएगा। उसके कारण क्या है कि ओवरऑल जो आपकी नॉलेज है वो ज़्यादा बेहतर नहीं होगी। दस बुक आपके पास है, ठीक है, आप उसको कोई दिक्कत नहीं, यूज़ करने का तरीका आना चाहिए। आप एक बुक से पहले अपना फाउंडेशन तैयार करो, उसको प्रॉपरली पढ़ो, उसकी हर चीज़ों की जानकारी लो, उसको बढ़िया से समझो। और उसके बाद होता है कुछ कुछ बुक्स में कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंट नॉलेज मिल जाएगा, कुछ अलग कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे। तो उसके बाद बाकी की जो किताबें हैं उससे आपको एक्सट्रैक्शन करना है, और एक्सट्रैक्ट करके निचोड़ के आपको जो ये वाइडर पुल है एक बुक का, उसमें एडिशन करना है, जोड़ना है उस नॉलेज को, ना कि इसको ओवरराइट करते रहना है टाइम एंड अगेन। तो उससे आपको कोई फायदा नहीं होगा। आपको फायदा तभी होगा जबकि आप एक बुक को बढ़िया से पढ़ो, फाउंडेशन क्रिएट करो, और उसमें जो एडेड नॉलेज है, एडेड एडवांटेज लेना आपको अलग अलग किताबों से। एक ही किताब को बार बार पढ़िए, ऐसा पढ़िए कि आप जब पेज खोलें ऊपर की हेडिंग देख के जो है सो आपको पूरा नीचे का कंटेंट ध्यान में आ जाए एकदम। उससे फायदा क्या होगा कि आपकी रिवीजन टाइमिंग जो है सो धीरे धीरे कम होते जाएगी। कभी भी आप एक बुक को अगर पढ़ते हैं, फर्स्ट टाइम में अगर वो आप चार दिन में पढ़ पाते हैं, नेक्स्ट टाइम आप जब पढ़ने बैठिएगा तो हो सकता है दो दिन में पढ़ लें। उसके बाद धीरे धीरे एक समय ऐसा आएगा कि आप किताब उठिएगा और धड़ाधड़ पन्ने पलट रहे हैं, दस से बारह घंटे में आपका जो वो पूरा बुक है खत्म हो जाएगा रिवाइज करके। तो बार बार एक ही बुक पढ़ने का ये फायदा होता है, और ये जो है सो आपको लास्ट मोमेंट में फायदा देगा। प्लस क्या है कि आप इसके सिनॉप्सिस बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए, क्योंकि बार बार किताब की साइज देख के भी डर होता है, किताब के नंबर ऑफ पेजेस देख के भी डरते हैं लोग कि इतना मोटा पूरा रिवाइज करना बाकी है अभी। और वही उसकी synopsis, if you get that synopsis of that book then it will be very easy for you to revise it. Because अगर आपने के पास ढाई सौ पेजेस का कोई बुक है, okay, and if you make it a synopsis within just 25 pages, 25 page देख के आपको सीधा लगेगा बस इतना ही है, एनी टाइम दो से तीन घंटे में आपका रिवाइज करके रेडी हो जाएगा। वही बुक सेम चीज आप रिवाइज कर रहे हो बुक से तो आपको दस से बारह घंटे लग जाएंगे, क्योंकि वहां पर 25 के जगह पर ढाई सौ पेजेस हैं।
और ये कोई भारी बात नहीं है सिनॉप्सिस जो है सो दस पेज का सिनॉप्सिस एक पेज में आराम से बनता है। लोगों ने बनाए हैं, रिवाइज किए हैं, पेपर भी क्लियर किया है और बेस्ट सटीक तरीका है ये UPSC के प्रिपरेशन के लिए, JPSC जो भी सिविल सर्विसेज या कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसके रिवीजन के लिए आपको सिनॉप्सिस चाहिए ही चाहिए, क्योंकि लास्ट मोमेंट में बहुत क्विक रिवीजन चाहिए होती है। UPSC के दो पेपर के बीच में दो घंटे का डिफरेंस होता है, दो घंटे में आप क्या रिवाइज कर लोगे? ज़्यादा से ज़्यादा बीस से पच्चीस पेज, तीस पेज। तो उसमें भी आपको फटाफट वो चीज़ें रिवाइज करनी होती हैं जो आपके ध्यान में नहीं है, जिसमें आपको कंफ्यूजन है और आपको लग रहा है कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क करके लोग रखते हैं कि हाँ अब उस गैप में मुझे बस इतना ही देखना है, धड़ाधड़ देखना है और पहुंच जाना है। तो इस चीज़ पे ध्यान देना है कि आपके पास syllabus, Previous year questions, synopsis और बुक्स की सिलेक्शन बहुत सोच समझ कर करनी है। बुक्स वही सेलेक्ट कीजिए जिसकी लैंग्वेज आपको बढ़िया से समझ में आती है, प्रॉपर समझ में आती है, पढ़ने में इजी हो, लगे तुरंत समझ में आए। उसके बाद फिर बाकी के जो बुक्स हैं रेफरेंस, एक बुक को आप फाउंडेशन बनाइए, उसके बाद के जो भी बुक्स आप रखते हैं वो just for the reference purpose कि इसमें से जो की चीज़ें नहीं मिल रही हैं। जैसे कि एक बार Geography में क्वेश्चन आ गया मेंस में, baroclinal theory of cloud development rainfall के लिए, तो क्लाइमेटोलॉजी का क्वेश्चन था, किसी किताब में नहीं मिल रहा है, मिला सिर्फ एक किताब में, डीएस लाल में। तो वहां पे लोगों को अगर डीएस लाल पढ़ना है और आप पढ़ रहे हो पहले से सविंदर सिंह, ठीक है, सविंदर सिंह आप पहले से पढ़ रहे हो, आपका पूरा कंप्लीट है, और एक अगर आपको ये मिल जाए कॉन्सेप्ट डीएस लाल में, तो ऐसा थोड़ा ही है कि आप सविंदर सिंह को ऑल टुगेदर छोड़ के और फिर से डीएस लाल पूरा पढ़ना चालू कर दोगे। क्या जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है। डीएस लाल से जो आपको चाहिए था सिर्फ वो चार पेज निकालिए ना, उसके लिए पूरा साढ़े तीन सौ पेज की किताब पढ़ने की क्या जरूरत है? क्योंकि कुछ भी हो, बाकी की चीजें जो भी है, cloud development, climatology, whatever it is, distribution of climate, types of rain forest, जो भी है, ये सारी चीजें आपको तो वही चीज मिलेगी, चाहे डीएस लाल हो चाहे सविंदर सिंह हो। डिफरेंस क्या है? सिर्फ एक दो कॉन्सेप्ट्स का। वो कॉन्सेप्ट्स आप छांटिए, इधर से निकालिए और अपने सिनोप्सिस में ऐड कीजिए, ठीक है। ये जो आपका सिनोप्सिस रेडी हो रहा है क्लाइमेटोलॉजी का या कोई भी सब्जेक्ट का, तो जो भी एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट आपको कहीं से मिलता है अलग अलग बुक से, एक बुक को आपने फाउंडेशन बनाया, उसके बाद आप उस पर एडिशन करते जा रहे हो अलग अलग बुक्स का, तो इस चीज पे ध्यान देना, इस स्ट्रेटेजी पे काम कीजिएगा, आपका वर्कलोड कम होगा, आपका समय बचेगा और आपकी प्रिपरेशन प्रॉपर रहेगी और आपका कुछ छूटेगा नहीं। और जैसे अभी मैंने बताया कि डीएस लाल से बैरोक्लिनल थ्योरी की कॉन्सेप्ट उठाई, पेपर में आया था एग्जाम में 2010 में, ठीक है, उसके बाद फिर अभी तक नहीं पूछा गया, लेकिन कब पूछ दिया जाए कुछ पता नहीं है। UPSC भी क्वेश्चन रिपीट करती है घुमा फिरा के, थोड़ा सा इधर से उधर, उधर से उधर। तो यहाँ पे क्या है कि ये चीज जो है सो आपको कैसे पता चलेगी कि हाँ ये चीज भी हमको पढ़ना है। Previous year question, 25 साल का क्वेश्चन आप बना डालिएगा ना, मैं बता रहा हूँ गारंटी के साथ कि 500 नंबर के क्वेश्चन में से 300 नंबर का क्वेश्चन आप सो के उठ के भी लिख सकते हैं, अगर आपने उसकी प्रॉपर प्रैक्टिस कर रखी है तो। और 300 नंबर का पेपर अगर आप सही से लिखते हैं तो ऑप्शनल में चाहिए कितना होता है, 310-15 आप पार कर जाइए, आपके लिए सफिशियंट है, मोर देन इनफ है। बाकी फिर आप जीएस में खेलिए। और इससे ऊपर अगर आप जा रहे हैं प्रैक्टिस करके, क्वेश्चन पेपर बना के, सब कुछ करके, इससे भी ऊपर अगर आप बढ़ रहे हैं, आपके लिए बोनस है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहाँ तक तो आप पहुंच ही जाएंगे। और इतने का आप जो है सो अगर पेपर सॉल्व कर रहे हैं पूरा, तो नंबर आने से रहा, कोई गारंटी दे ही नहीं सकता है कि मैं जो लिख रहा हूँ, जितना लिख रहा हूँ परफेक्ट लिख रहा हूँ। ये चीज़ें सिर्फ मैथमेटिक्स के पेपर में होती है। मैथमेटिक्स के पेपर के अलावा जितने भी पेपर हैं आर्ट्स सब्जेक्ट्स के या जो भी हैं, उसमें आप जितना लिख रहे हो उतना गारंटी के साथ टोटल मार्क्स कभी नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप जैसे ही अगर 315 320 नंबर का लिख दे रहे हो, और उसके बाद ऐसा तो नहीं कि 200 नंबर के क्वेश्चन में आप कंप्लीटली ब्लैंक होंगे, कुछ तो उठाएंगे। लेकिन इसकी तैयारी जो है अगर आपकी प्रॉपर है, डाई हार्ड एकदम बढ़िया से कि हाँ भाई कुछ भी इसमें से आएगा तो हम लिख डालेंगे, तो 320 नंबर का पेपर अगर आप बढ़िया से कायदे से सॉल्व करते हो, बढ़िया से लिख के, 270 से लेके 280 नंबर तक आपका आराम से आएगा। पार करना है आपको 320, बाकी 200 नंबर में से क्या आप 50 नंबर नहीं ला सकते हैं? आराम से ला सकते हैं। तो UPSC का प्रिपरेशन या JPSC किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन ज़्यादा हार्ड नहीं है, ज़्यादा उसमें फोकस्ड होके रहना है, विल पावर रखना है, धैर्य रखना है, और सबसे बड़ी चीज़ है डायरेक्शन प्रॉपर होना चाहिए। अगर आप डायरेक्शनलेस दौड़िएगा तो कहीं नहीं पहुंचिएगा। इसीलिए syllabus, क्वेश्चन पेपर, बुक्स के प्रॉपर सिलेक्शन, एक बुक को फाउंडेशन बनाइए और बाकी बुक से आप एडिशन कीजिए। क्लास नोट्स हो गए, जो भी हो गए, कोचिंग वगैरह से, वहां से भी आप नोट्स निचोड़ के निकालिए और उसका आप लास्ट में एक जो चर्न आउट करके जो अमृत निकलेगा आपका, वो है सिनॉप्सिस। तो उसको जो है सो आप अपना रिवीजन पर्पस के लिए रखिए और उसके बाद जो है सो एक नोट्स बनाइए, एक बुक को फाउंडेशन बनाइए और उसके एडिशन को करते रहिए। बाकी के बुक से Previous year के क्वेश्चन देख के या कहीं पे क्वेश्चन आ रहे हैं टेस्ट सीरीज के किसी के दिख रहे हैं या जो भी दिख रहे हैं, और टेस्ट सीरीज तो जितना हो सके उतना, पेपर जितना हो सके उतना सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस जितना हो सके उतना सॉल्व कीजिए। इससे फायदा आपको ये होगा, कहावत ही है practice makes a man perfect. तो प्रैक्टिस करते रहिए, आपका आंसर राइटिंग इंप्रूव हो जाएगी। और आंसर राइटिंग जो है सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पर फिर मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। तो बेल आइकन को दबा दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम जब भी नई वीडियोस डालें तो आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। Thank you very much, have a nice.